Hello friends, welcome to my YouTube channel Shiv Vastu analysis. दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे इस एपिसोड में। फ्रेंड्स, ये जो एपिसोड है वो हम उन लोगों के लिए बना रहे हैं जो नौकरीशुदा है, नौकरी नौकरी पेशावर है या फिर कोई छोटा बड़ा बिजनेस कर रहे हैं। फ्रेंड्स, आप और हम और ये जगत का हर इंसान के जीवन के अंदर ऐसी ऐसी तमन्ना होती है कि वो जीवन में प्रो, प्रो, प्रोग्रेस करे, सफलता प्राप्त करे, एक मुकाम से आगे वाले मुकाम पे जाए। उसके लिए वो दिन रात मेहनत करता है, इतने सपने जोड़ता है और इतनी इतना कुछ अपने माइंड में लेके वो सुबह से शाम तक कड़ी मेहनत करता है, चाहे वो जॉब से संबंधित हो या फिर कोई छोटा बड़ा व्यापार करता हो। फ्रेंड्स, ये जो हमारी दुनिया है, इस दुनिया के अंदर हमने ऐसे बहुत सारे लोगों को देखे हैं जो बहुत ही अच्छी जीवन गुजार रहे, जो पैसे से सुखी है, मन से सुखी है, तन से सुखी है और धन से सुखी है। उनके जीवन में कोई भी ऐसी समस्या नहीं हो नहीं है कि हम उन लोगों को दुखी कह सके। तो क्या सच में हम लोग दुखी है, ऐसा आप अपने मन में सोच रहे हो? नहीं, ऐसा मत सोचिए, क्योंकि हमारी सोच ही हमें दुखी बनाती है। क्योंकि जिस तरह से हम सोचते हैं, ये यूनिवर्स हमें उस तरह से बेनिफिट देता है या उस तरह से हमें सौगात देता है। हम अगर हमारी थिंकिंग नकारात्मक रखेंगे, सोच नेगेटिव रखेंगे, थिंकिंग नेगेटिव रखेंगे, सोच नकारात्मक रखेंगे, तो हमारे जीवन में जो भी बख्शिश मिलेगी कुदरत की तरफ से, वो हमेशा नकारात्मक ही मिलेगी। फ्रेंड्स, इसके लिए मैं आपको बहुत अच्छा एक एग्जाम्पल देता हूँ। अगर मैं आपको ऐसी कोई चीज़ गिफ्ट करूँ जो गिफ्ट जो चीज़ आपको समझना है या उसके लिए आपने कभी पॉजिटिव सोचा ही ना हो, हमेशा उसके लिए नकारात्मक विचार विचार बना रखा हो, तो क्या वो गिफ्ट को आप उपयोग कर पाओगे? नहीं कर पाओगे। वही चीज़ हमारे साथ ऐसी होती है, क्योंकि हम क्या करते हैं, हम नेगेटिव सोचते हैं और भगवान हमें पॉजिटिव बख्शिश देता है। हम पॉजिटिव को नहीं स्वीकार पाते, नहीं उसको समझ पाते। ये रीज़न ही, ये कारण ही है, ये कारण है हमारी दुखों का। अब ये दुख को हम किस तरह से दूर करें? क्या हम छोटे मकान में ही रहेंगे, कभी हमारा बड़ा मकान नहीं बनेगा? क्या कभी हम टू व्हीलर में ही रहेंगे, हमारी फोर व्हीलर नहीं आएगी? हम रेंटेड फ्लैट में रहेंगे, हम रेंटेड हाउस में रहेंगे, हमारा खुद का घर नहीं बनेगा। हम जो जॉब पे या नौकरी पे जिस स्तर पे है, आजीवन उसी स्तर पे हम रहेंगे, उससे आगे प्रमोशन नहीं मिलेगा। ये जो हमारी मन के अंदर विचारणा है, इसको हम सकारात्मक ढंग से सोचे तो मैं अभी जिस प्रेजेंट में हूँ बहुत खुश हूँ। ये सोचने के साथ ही आपका आधा काम हो जाएगा। एक बार यह पॉजिटिव थिंकिंग लेके देखना तो आपके हंड्रेड परसेंट फायदा होगा। आज उसी पॉजिटिव थिंकिंग के लिए मैं आपको एक गैजेट दिखा रहा हूँ, जो गैजेट मैंने खुद एक्सपीरियंस कर रखा है और मेरे जो व्यूअर्स हैं वो व्यूअर्स सामने फ़ोन करके कांटेक्ट करके मुझसे वो चीज़ मंगवाते हैं। तो मैंने इसका बहुत मंथन किया। एक्चुअली क्या होता है, हम ये चीज़ का मंथन करके ही आपके आगे पेश करते हैं। तो ऐसी ऐसी समस्या हम हमारे सौ स्टडी केस बनाते हैं, सौ व्यूअर्स को हम ऐसी चीज़ें देते हैं जिसके हमें फिर हम उसका रिवॉन्ड लेते हैं कि उससे उसको क्या फ़ायदा हुआ। अगर आपके जॉब के अंदर, आपकी नौकरी के अंदर प्रमोशन नहीं है, तरक्की नहीं है, बिजनेस के अंदर कोई रुकावट आ रही है, बिजनेस बढ़ नहीं पा रहा, आपका पैसा कहीं पे फंसा हुआ है। कई व्यूअर्स ने हमने कहा है कि सर जी पैसा फंसा है उसके लिए कुछ वीडियो बनाइए, तो उनको मैं आशा रखता हूँ वो व्यूअर्स मेरा ये वीडियो देखते होंगे। तो ये जो पैसा फंसा हुआ होता है, आपने कभी किसी को अपने रिश्ते में, रिश्तेदार को कुछ अच्छे प्रसंग के लिए पैसे दिए होते हैं कि लो ये आपके घर पे बहुत शुभ प्रसंग आया है, या फिर आपके घर में कोई समस्या आई है तो मेरी बचत मैं आपको दे रहा हूँ, आप उसका गुड यूज़ करके आपकी इस समस्या का निदान कर लीजिए। या फिर आपके जीवन में कभी बिजनेस के प्रोग्रेस में आप इतना कुछ उधार कर बैठते हो कि वो उधार वापस आने का नाम नहीं रहता। और जॉब के अंदर क्या बनता है, वहाँ पे उधारी सुधारी नहीं चलती, पर वहाँ पे क्या होता है, हमने जो दिया हुआ है, जॉब एक ऐसी चीज़ है जहाँ हम पहले लगाते हैं हमारे तीस दिन की मेहनत, और उसके बाद हमें जो प्राप्त होती है वो क्या हमें सेटिस्फेक्शन प्राप्त करती है। हर कोई जो जॉब करता है बंदा, वो हमेशा यही नेगेटिव थिंकिंग में रहता है कि मैं जितनी मेहनत करता हूँ उससे कम मुझे प्राप्त होता है। ये मत सोचिए, फल फल मिलेगा, फल मिलने मिलने के लिए हमें हमारा नजरिया भी चेंज करना पड़ेगा। फल प्राप्त होता है, पर वो प्राप्त कैसे होता है उसकी भी कुछ vastu shastra के अंदर ऐसी ऐसी रुकावटें आती है, वो रुकावट को हम यंत्र के द्वारा भी दूर कर सकते हैं। ये मेरा टॉपिक आपको थोड़ा मेल जोल में बहुत अजीब लगेगा कि मैंने घुमा फिरा के बाद vastu पे ही क्यों ला रहा हूँ, क्योंकि हमारे पास एक ऐसा शास्त्र है ना कि vastu के ये जो यंत्र है ये सिद्ध किए हुए यंत्र, इसके अंदर पावर है, इसके अंदर ऊर्जा है, इसके अंदर एनर्जी है, इसके अंदर सकारात्मक सोच का भंडार भरा हुआ है। अगर इसका हम यूज करेंगे तो वो हमें प्राप्त होगा। अब मैं मेन टॉपिक पे आ जाता हूँ। अगर आपको प्रमोशन चाहिए, अगर आपको सैलरी में बढ़ोतरी चाहिए, अगर आपका पैसा फंसा हुआ है, अगर आपके बिजनेस के अंदर वृद्धि नहीं हो रही है, आपकी जो जो आपके कर्जे हैं वो कर्जे नहीं उतर रहे, या आपकी लोन है वो लोन की ईएमआई टाइम से नहीं दे पा रहे, तो ये जो पैसे संबंधित जो भी कोई समस्या है तो उसका हमारे पास शॉर्टकट क्या है। शॉर्टकट किस तरह से मैंने इसको शॉर्टकट बोला है कि ये आपको एक टेस्ट रेमेडी में बता रहा हूं। अगर आप ऐसी समस्या से घिरे हुए हो तो मैं आपको आज एक बहुत ही अच्छी एक यंत्र दिखा रहा हूं। ये आप देखते होंगे मेरे हाथ में एक elephant है और उसके ऊपर ये एक फ्रॉग है। ये हाथी के ऊपर मेंढक है। हाथी जो लक्ष्मी जी का प्रतीक है, हर धार्मिक स्थल पे, महलों में और मंदिरों में उसके द्वार के लेफ्ट एंड राइट, दाएं बाएं की ओर हाथी की स्थापना की जाती थी। क्यों? क्योंकि हाथी और लक्ष्मी जी का प्रतीक है जो लक्ष्मी को इनवाइट करता है, लक्ष्मी जी का स्वागत करता है। और मेंढक एक ऐसा जीव है वो जीवन में हमेशा आगे ही बढ़ता है। मेंढक को अभी कभी भी आपने उसकी अवलोकन किया होगा तो मेंढक का, तो वो मेंढक जंप लेके आगे बढ़ता है, कभी बैक नहीं जाता। यानी उससे जो हमें पॉजिटिव सोच मिलने वाली है कि कोई भी समस्या हो तो हमेशा जंप करो। क्या मेंढक के जीवन में नकारात्मक समय नहीं आता? क्या उनके जीवन में संघर्ष नहीं आता? या हाथी के जीवन में संघर्ष नहीं आता? क्या हाथी हाथी भी समृद्धि समृद्धि प्राप्त नहीं कर पाते? क्यों हाथी को समृद्धि का राजा का है? क्यों हाथी को बुद्धि का कारक का है? और हमारे भगवान, हमारे ग्रंथों में देखोगे तो भगवान श्री गणेश श्री गणेश को क्यों हाथी का ही मस्तक प्रदान किया है? ये ऐसी कैसी शिव जी की लीला थी कि उनको सामने हाथी ही मिला और उनको ये मस्तक प्रदान किया। तो कुछ तो होगा ना हाथी के अंदर, कुछ तो ऐसी धार्मिकता होगी, कुछ तो ऐसी एनर्जी होगी, और ये पूरा यूनिवर्स एनर्जी पे डिपेंड है। अगर ये एनर्जी को आपने समझ लिया तो आपको बहुत ही शॉर्टकट मिलेगा अपनी जिंदगी में प्रोग्रेस करने का करने का। अगर आपके पास यह product नहीं है तो भी कल दुकान खोलने वाले हो, कल जॉब करने वाले हो, कल बिजनेस करने वाले हो, कल उधारी देने वाले हो, और एक से एक तारीख से तीस तारीख तक नौकरी के अंदर हम काम करने वाले। समझो ये product नहीं है, ये सब लगा लो, आपको क्या रिफंड मिल रहा है? आप वापिस वही नकारात्मक सोच कि मैं कैसे आगे बढ़ूंगा। अगर इसको लेके हम एक बार ट्राई करें तो कोई तकलीफ है, थोड़ा बड़ा इन्वेस्टमेंट है, और इन्वेस्टमेंट क्या आपको लग रहा है कि आपका डूब जाएगा? क्या आपको ऐसा लग रहा है कि इन्वेस्टमेंट आपको रिटर्न नहीं मिलने वाला? एक बार ट्राई कीजिए ना। अगर आपको कहीं पे भी कोई नेगेटिव सोच आती है, कोई भी नकारात्मक विचार आता है ये हाथी ये ये यंत्र से लेने के बाद, तो मुझे संपर्क कीजिए। मेरे से लिए हुए यंत्र के मैं आपका पैसा डूबने नहीं दूंगा, ये मैं YouTube पे आपको वादा करता हूँ। अब इसकी स्थापना कैसे करनी है? अब इसके मुंह में ये कॉइन्स रखना है। ये एक एक लकी कॉइन्स है, इसके एक साइड फोर फिगर है जो चार चिन्ह है, और एक साइड ये दो फिगर है। अगर ये आप देख सकते हो, और पीछे ये कोई भी डिजाइन होगी। कई व्यूअर्स हमें कहते हैं कि पीछे अलग डिजाइन है, उससे आपको कोई निस्बत नहीं है। आपको एक बार मुझे ये फोटो फोटो खींच के एक कॉइन्स दिखा देना, मैं आपको इसको बता दूं। अब ये हाथी के ऊपर जो मेंढक है उसके मुंह में ये फोर फिगर वाली जो कॉइन्स है वो रख दीजिए और इसको एक फेविक्विक से चिपका दीजिए। अगर ये फेविक्विक से आप चिपका दोगे तो कॉइन्स कभी खोएगा नहीं। और कहीं भी पूजा भंडार की दुकान में, कोई भी यंत्र की दुकान में अगर ये हाथी ये लेने जाते हो, ये यंत्र कि हाथी के ऊपर हमें गज केसरी योग वाला मेंढक दीजिए जिससे हमारे घर के अंदर लक्ष्मी का आगमन हो, तो ये कॉइन्स अवश्य लेना, क्योंकि वो स्टोर वाले ये कॉइन्स का स्टॉक रखते नहीं है और आपको ऐसा ही दे देंगे। इस तरह से इस गैजेट को पूरा तैयार कर दीजिए। ये मैं आपको इसका 360 व्यू दिखा देता हूँ पूरा गैजेट का, तो आपको समझ में आ जाएगा ये गैजेट। ये देखिए, ये एकदम स्लो मोशन में दिखा रहा हूँ।
अब इस ये यं, ये यंत्र को इस तरह से आप स्थापित कीजिए कि ये हाथी हमारे घर के अंदर प्रवेश कर रहा हो। आप अब आप ये मेरी जो वीडियो देख रहे हैं तो अभी ये हाथी का मुंह और मेंढक का मुंह आपकी तरफ आ रहा है, तो आप ऐसा समझो कि आप घर के अंदर खड़े हो और ये दरवाजे से अंदर आ रहा है, यानी ये ये मेरा जो हैंड है ये घर का दरवाजा है और ये मेंढक को ये दरवाजे के ऊपर इनसाइड या यहाँ रखिए या लेफ्ट साइड कहीं पे भी रखिए, आउटर में नहीं रखना। कई व्यूअर्स कहते हैं सर इसको हम बाहर रखें, नहीं, इसको घर के अंदर, यानी ये घर में प्रवेश कर रहा है, पैसे लेके आ रहा है, यानी ये धन जुटा के घर में आ रहा है। काम करना तो जाना ही पड़ेगा, एक से तीस तारीख तक जॉब करनी पड़ेगी, पर जो जॉब करने के बाद जो रिपोर्ट रिबॉन्ड नहीं मिल रहा, ये यंत्र से आपको उसका बेनिफिट दिखाई देगा आने वाले महीनों में। मैं दिन नहीं बोल रहा, आने वाले सालों में, आने वाले महीनों में, क्योंकि कोई भी चीज कुछ एनर्जी की साइकिल होती है ना, तभी वो एक्टिव होती है। अब अब रोज सुबह जब आप घर से बाहर जाओ तो इनको स्माइल देके जाना, जिससे ये आपकी पॉजिटिवनेस को समझ सके। अगर आप इसको पॉजिटिव समझ रहे हो, इसका महत्व समझ रहे हो कि ये ये यंत्र मैंने मेरे घर के अंदर धन की वृद्धि के लिए रखा है, तो आपका पूरा काम हो गया। सोचने से आधा काम हो रहा है और ऐसा यंत्र रखने से आपका हंड्रेड परसेंट काम हो जाएगा। इसमें गैजेट यंत्र तो अपना काम करने वाला है, पर आपकी सकारात्मक सोच यहाँ पे काम कर जाएगी। अगर सोच लिया कि हमारी हम हम ऐशो आराम की ज़िंदगी जी रहे हैं, हमारे घर धन है, समृद्धि है, बहुत सारा पैसा है, बहुत अच्छा घर है, हमारी प्रमोशन है, हमारी टू व्हीलर है, फोर व्हीलर है, वॉट एवर आपकी situation of the financial situation के हिसाब से ये हंड्रेड परसेंट आपको बहुत ही अच्छी यूनिवर्सल गिफ्ट देगा, जो आप हमें संपर्क करके आप हमें फ़ोन से कहोगे। फ्रेंड्स, मैंने अपने माइंड से, मैंने अपनी सोच से, मेरे पास्ट के एक्सपीरियंस से इसके बारे में आपको ऐसा कुछ समझाने की बहुत बहुत कोशिश की है। क्या पता आप ये मेरी बात नहीं समझ सकते होंगे। अगर प्लीज़ आप ये समझ रहे हो तो एक छोटा सा इन्वेस्टमेंट करके ये product रख दीजिए। ये टेस्ट रेमेडी है, vastu यहाँ पे कंप्लीट नहीं हो रहा। ये टेस्ट रेमेडी आपको vastu के तरफ अट्रैक्ट करेगा और किसी पॉजिटिव चीज़ के तरफ अगर आप अट्रैक्ट हो रहे हो, उसके तरफ आपका खिंचाव बन रहा है, तो समझ लेना कि आपकी सफलता के द्वार खुल रहे हैं। अगर अच्छा होना होता है ना, तभी ये चीज़ हमारे पास आती है। ये यूनिवर्स की रिवॉन्ड गिफ्ट है कि हमें अच्छी अच्छी सोच देगा, अच्छे अच्छे कॉन्टैक्ट्स देगा, अच्छी अच्छी वीडियो देगा और अच्छी अच्छी हमें संगत देगा, जिससे हम लाइफ में हमारी लाइफ को एकदम ब्यूटीफुल बना सकते हैं। फ्रेंड्स, हो सके तो मेरी इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कीजिए, यानी मेरे वीडियो में जो भी वीडियो मैं जब अपलोड करूँ तो आप तक पहुँच सके। Thank you friends, Har Har Mahadev.